गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कक्षा पाँच की हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम एक नई कविता का अभ्यास करेंगे। कविता का नाम है सीखो। नाम सुनते ही आपको पता चल गया होगा कि आज हमें इस कविता से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप कविता सीखने के लिए तैयार हैं ना? ओके, तो पहले हम इस कविता के सुर को सुनते हैं, बाद में उसे समझते हैं। ओके, कविता का नाम है सीखो। इस कविता के रचनाकार है श्री श्रीनाथ सिंह। मित्रों, जीवन में प्रकृति का बहुत ही महत्व है। इस कविता में कवि ने प्रकृति में मौजूद विभिन्न चीज़ों जैसे कि भंवरे, फूल, सूरज, पेड़, पृथ्वी इत्यादि से कुछ न कुछ सीख लेने की प्रेरणा दी है। मित्रों, जहाँ से भी हमें अच्छी भली बातें मिले, हमें उसे सीख लेना चाहिए, ग्रहण कर लेना चाहिए। तो मित्रों, इस कविता को पहले हम गाते हैं और बाद में हम इसे समझेंगे। ओके, आप सबको भी मेरे साथ इस कविता को गाना है, तो आप सब तैयार हैं ना? तो चलो हम गाते हैं। फूलों से नित हंसना सीखो, भंवरों से नित गाना, तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीस झुकाना। सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना, दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। मछली से सीखो स्वदेश के लिए तड़प कर मरना, पतझड़ के पेड़ों से सीखो दुख में धीरज धरना। दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना, पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना, और धुएं से सीखो हरदम ऊंचे ही पर चढ़ना।
फूलों से नित हंसना सीखो, भंवरों से नित गाना। इस पंक्ति में कवि हमें क्या कहते हैं? कवि कहते हैं कि फूलों से हमें सदा हंसते रहना सीखना चाहिए और भंवरों से भंवरों से हमें क्या सीखना चाहिए? भंवरों से हमें हमेशा गाते रहना सीखना चाहिए। तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना। तरु तरु यानी वृक्ष या पेड़। पेड़ की जो झुकी हुई डाली है उसके पास से हमें क्या सीखना है? उसके पास से हमें शीश झुकाना सीखना है। शीश झुकाना यानी कि हमें नम्रता से रहना, हमें बड़ों के साथ नम्रता से बात करना, उसका सम्मान करना। तो इस पंक्तियों में कवि हमें कहते हैं कि हमें फूलों से सदा हंसते रहना, भंवरों से हमेशा गाते रहना और पेड़ की झुकी हुई डालियों सबका सम्मान करना सीखना चाहिए। सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना, दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। तो मित्रों, हवा के झोंकों से हमें क्या सीख मिलती है? तो हवा के झोंकों से मन में कोमल भाव बहाने की सीख मिलती है। कोमल यानी कोमल यानी नाजुक, मुलायम। पवन की लहरों से हमें मन में कोमल भाव बहाने की सीख मिलती है। दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। दूध और पानी से हमें क्या सीखना चाहिए? तो दूध और पानी से हमें एक दूसरे से मिलना और मिलाने की सीख मिलती है। जिस तरह दूध पानी में मिल जाता है, इस तरह हमें भी एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। सूरज की किरणों से हमें क्या सीख मिलती है? सूरज की किरणों से हमें स्वयं को जगाना और दूसरों को भी जगाने की सीख मिलती है। पहले हमें खुद जगना है, बाद में दूसरों को जगाना है।
लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। लता, लता यानी बेल, और पेड़ों, वृक्षों से हमें क्या सीखना है? तो लता और पेड़ों से हमें सबको गले लगाना सीखना चाहिए, सबको अपनाना चाहिए, सबके साथ अच्छा व्यवहार करने की सीख मिलती है। गले लगाना, गले लगाना यानी प्रेम करना, अच्छा व्यवहार करना। मित्रों, कोमल भाव बहाने की सीख हमें किससे मिलती है? कोमल भाव बहाने की सीख हमें हवा के झोंके से मिलती है। दूध और पानी से हमें मिलजुल कर रहने की सीख मिलती है। और सूरज के किरणों से हमें क्या सीख मिलती है? सूरज की किरणों से हमें खुद को जगाकर दूसरों को जगाने की सीख मिलती है। लता और पेड़ों से हमें क्या सीखना है? लता और पेड़ों से हमें सबको प्रेम करने की सीख मिलती है। मित्रों, फूलों से, वृक्ष की डालियों से, हवा के झोंकों से, सूरज की किरणों से, दूध तथा पानी से, लता और पेड़ों से हमें सीख मिली है। इस तरह हमारे आसपास भी कई ऐसे तत्व हैं, उसमें से हमें कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए। ओके मित्रों, आशा करती हूँ कि आपको इस कविता की पंक्ति समझ में आ गई होगी। जो पंक्तियाँ बाकी है वो पंक्ति अब हम अगले भाग में समझेंगे। ओके, फिर मिलेंगे। आओ जो।